हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। हम कलकत्ता वालों के लिए मॉनसून का मतलब होता है Illish Maach यानी कि Hilsa Fish. इसके बिना हमारा मॉनसून एकदम ही अधूरा है। मेरे हस्बैंड लेके आए थे दो किलो का एक Illish Maach, जिसे मेरी मम्मी कटवा के ला के अच्छे से सफाई कर रही है, क्योंकि आज हमारे घर में यही पकने वाला है। ये देखिए, ये एकदम अच्छे से साफ़ किया हुआ, और ये Illish Maach के अंदर बहुत सारे एग्स भी हो रखे हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कितने सारे एग्स भी भरे पड़े हैं, और एग्स भी खाने में बहुत टेस्टी होता है, स्पेशली Illish Maach का। इसको अगर सही से पकाया जा सके तो बहुत टेस्टी होता है। हम लोग आज बनाने वाले हैं Sorse Illish. इसके लिए सरसों, पोस्तो, कच्चा मिर्च, हरी मिर्च और लहसुन और अदरक को एक साथ ग्राइंड किया गया है। तो यहाँ पे जितने पीसेस आज हमारे लिए चाहिए तो मम्मी उतने पीसेस निकाल रही है, और इन सबको हल्दी नमक डाल के अच्छे से मैरिनेट किया जाएगा। आज मम्मी कुछ पीसेस मेरे चाचा के घर भी भेजने वाली है, तो बहुत सारे पीसेस निकाले गए हैं। तो सबसे पहले इसे मैरिनेट किया जाता है बहुत ही अच्छे से। इसके हर एक पोर्शन में अच्छे से हल्दी नमक लगना चाहिए, वरना फिर वो फीका फीका हो जाता है। लेकिन बहुत संभल के करना पड़ता है क्योंकि इसमें एग्स है, ये निकल जाने का डर रहता है। तो अब इसे हम लोग हल्का फ्राई कर लेंगे। मोस्टली बंगाली बिना फ्राई किए ही इसे बना लेते हैं कच्चा Fish, लेकिन हमें ऐसी आदत नहीं है, हमें फ्राइड Fish को ही पकाने का आदत है। तो इसीलिए हम लोग इसे हल्का ही पका लेंगे, बस डालेंगे, दो बार उल्टेंगे पुलटेंगे और इसको निकाल लेंगे प्लेट में। तो इस तरीके से बारी बारी से हम लोग सारी मछलियों के पीसेस को फ्राई कर लेंगे मस्टर्ड ऑयल में। हमेशा मस्टर्ड ऑयल ही यूज़ किया जाता है ये सब फिशेस को फ्राई करने के लिए, इससे इसका फ्लेवर जो है और ज़्यादा एनहेंस हो जाता है। तो ये रही हमारी फ्राइड Fish. अब हम लोग सीधे चले जाएंगे Sorse Illish बनाने के प्रोसीड्योर में, जिसमें कढ़ाई में हम लोगों ने जो पेस्ट बना रखा है सरसों पोस्तों का, उसको हम लोग मिलाएंगे। लेकिन उससे पहले हम लोग तेल में पहले टमाटर डाल लेंगे, फिर उसके बाद इसे कुछ देर तक नरम होने के लिए पकाते रहेंगे। ये हार्डली एक मिनट भी इसे पकानी पड़ती है, मीडियम टू लो फ्लेम में इसे पका लेंगे। फिर इसके अंदर हम लोग डालेंगे हरी मिर्च, थोड़ी सी स्लिट कर देंगे बीच बीच में से, और फिर इसे डाल देंगे तेल में। जब ये भी फ्राइड हो जाए तो हमारा जो पेस्ट था उसे हम लोग यहाँ पे भर के दो बड़े चम्मच डाल देंगे, दो से तीन बड़े चम्मच, क्योंकि हमारे पास यहाँ Fish बहुत ज़्यादा है तो मम्मी थोड़ा ज़्यादा डाल रही है।
और ये थोड़ा इसके अंदर सरसों का क्वांटिटी थोड़ा कम और पोस्तों का क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा रखना चाहिए ताकि उसका जो टेक्सचर है वो बहुत ही क्रीमी सा आए। फिर इसमें नमक, हल्दी, मिर्ची सब मिला लेंगे। मिला के अच्छे से इसको कुछ देर के लिए पका लेंगे, around two minutes medium to low flame में। फिर इसमें दे देंगे पानी, क्योंकि अदरवाइज़ ये जल जाने का बहुत ज़्यादा चांसेस है, क्योंकि सरसों का पेस्ट है, बहुत जल्दी जल जाएगा। तो इसे पानी डाल के अच्छे से थोड़ा ज़्यादा पानी देंगे क्योंकि पीसेस भी बहुत ज़्यादा हैं और मछली डालने के बाद ये पानी सोख भी कर लेगा। तो जब पानी में उबाल आ जाए तो हम लोग एक एक करके सारी मछलियों को उसके अंदर डाल देंगे और इसे कुछ देर तक पकने देंगे, क्योंकि हमने मछली को बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं किया था तो ये अंदर से अभी भी कच्चा है। तो इसीलिए इसको इसी ग्रेवी के अंदर ही हमें बहुत अच्छे से पकानी है, अदरवाइज़ इसमें से फिर आपको स्मेल आएगा। Illish में वैसे भी स्मेल आता है जो कि अच्छा भी लगता है, लेकिन कच्चे Illish का स्मेल नहीं आना चाहिए। तो हमारा डिश हो गया है रेडी। मेरे हस्बैंड इस डिश को खाने के लिए लेके आए हैं केले का पत्ता, उनको केले के पत्ते में खाने का शौक़ चढ़ा था। तो चलो ठीक है, अब वो थाली के शेप में केले के पत्तों को काट रहे हैं और हमने यहाँ सर्व कर दिया है गरम गरम राइस और साथ में Sorse Illish. और इसे मेरी मम्मी का तो ये एकदम फेवरेट है, इनफैक्ट हम सभी का फेवरेट है। तो हम लोगों ने इसे बहुत ही मज़े तरीके से खाया। होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। सब चैनल को Subscribe और वीडियो को Like ज़रूर करिए। Bye bye.